नमस्कार दोस्तों, पंच तंत्र की प्रसिद्ध कहानियों में से एक और कहानी आपको सुनाने जा रही हो, जिसका नाम है जादूई पतीला, सालों पहले पीतल नगर में किशन नाम का एक किसान रहता था, वह गाव के एक जमीनदार के खेत पर काम करके किसी तरह अपना घर चला रहा था, पहले किशन के भी खेत थे, लेकिन उसके पिता के बीमार होने के कारण उसे अपने सारे खेत बेचने पड़े, मजदूरी में मिलने वाले पैसों से पिता का इलाज कराना और घर का खर्च चलाना मुश्किल हो रहा था, वो हर दिन सोचता कि कैसे घर की स्थि को बहतर किया जाए, आज भी इसी सोच के साथ किशन सुभह सुभह जमीनदार के खेत पर काम करने के लिए निकला, खुदाई करते समय उसकी कुदाल किसी धातू से टकराई और तेज आवाज हुई, किशन के मन में हुआ कि आखिर ऐसा क्या है यहाँ, उसने तुरंत उस हि कोड़ी सुधर जाती, फिर किशन ने सोचा कि चलो, अब खाना ही खा लेता हूँ, किशन ने खाना खाने के लिए अपने हाथ की कुदाल उस पतीले में फेंक दी और हाथ मुह धोकर खाना खाने लगा, खाना खत्म करने के बाद किशन अपनी कुदाल उठाने के लिए उस पहुचा. वहाँ पहुचते ही किशन हैरान हो गया. उस पतीले के अंदर एक नहीं, बलकि बहुत सारे कुदाल थे. उसे कुछ समझ नहीं आया. तब ही उसने अपने पास रखी एक टोकरी को भी उस पतीले में फेंक दिया. वो एक टोकरी भी पतीले के अंदर जाते ही बहुत सारी हो गई। ये सब देखकर किशन खुश हो गया और उस जादूई पतीले को अपने साथ घर लेकर चला आया। वो हर दिन उस बरतन में अपने कुछ औजार डालता और जब वो ज्यादा हो जाते तब उन्हें बाजार जाकर बेच आता। ऐसा करते करते किशन के घर की हालत सुधरने लगी। उसने इस तरह से बहुत पैसा कमाया और अपने पिता का इलाज भी करवा लिया। एक दिन किशन ने कुछ गहने खरीदें और उन्हें भी पतीले में डाल दिया। वो गहने भी बहुत सारे बन गए। इस तरह धीरे-धीरे किशन अमीर होने लगा और उस उसने जमीनदार के यहां मजदूरी करना भी छोड़ दिया। खिशन को अमीर होते देख जमीनदार मोहन को किशन पर शक हुआ। वो सीधे किशन के घर पहुँचा। वहां जाकर उससे जादूई पतीले के बारे में पता चला। उसने किशन से पूछा, तुमने यह पतील किशन ने जादूई पतीला ना लेकर जाने की बहुत मिन्नते की, लेकिन जमीदार मोहन ने उसकी एक नहीं सुनी. वो जबरदस्ती अपने साथ वो जादूई पतीला लेकर चला गया. जमीनदार ने भी किशन की ही तरह उसमें सामान डाल कर उन्हें बढ़ाना शुरू किया. एक दिन जमीनदार ने अपने घर में मौजूद सारे गहने एक-एक करके उस पतीले में डाल दिये और रातो रात बहुत अमीर हो गया. एकदम से जमीनदार के अमीर होने की खबर पीत पतीला राजमेहल मंगवा लिया. राजमेहल में उस जादूई पतीले के पहुचते ही राजा ने अपने आस-पास मौजूद सामान को उसमें डालना शुरू दिया. सामान को बढ़ता देखकर राजा दंग रह गया. होते होते आखिर में राजा खुद उस पतीले के अंद अपस में लड़ने लगे और लड़कर मर गए। अतिहानी से सीख, जादवी पतीले की कहानी से दो सीख मिलती है। पहली की मूर्खता का अंत बुरा ही होता है। दूसरी, यह की हर सामान का इस्तिमाल संभल कर करना चाहिए। अतिहानिकारक हो सकती है। इस कहानी से जो सीख हमें मिलती है, अगर आप भी उससे सहमत है, तो कम नमस्कार जाए हिंद